Okay dear students and viewers, आज मैं अपना Examination Guideline Series का एक लेक्चर लेकर आया हूं। चलिए पहले मैं आपसे शेयर करता हूं कि मैंने ये सीरीज क्यों शुरू किया। आप जानते हैं कि मैं स्टूडेंट्स के बीच ही रहता हूं, मॉर्निंग से इवनिंग तक, ऑफलाइन क्लास, ऑनलाइन क्लास, बहुत सारे बच्चे कांटेक्ट में रहते हैं। तो हाँ, मुझे बड़ी अजीब तरह का एक्सपीरियंस हुआ। मैंने कई बार आपको बताया है कि मैं आपसे बहुत कुछ सीखता भी हूं। आपसे सीखता यह हूं कि कहां से शुरू किया जाए और किस बेस से पढ़ाया जाए। तो कई बार मैं तब बिल्कुल ही सरप्राइज रह गया कि जब कुछ स्टूडेंट्स ने यह क्वेरीज किया, उनको ऐसा लग रहा था, चूंकि चूंकि अभी आप देख रहे हो कि जो UPSC में नॉर्मली जो कल्चर है उसमें चारों तरफ general studies, general studies, general studies. तो हुआ क्या है कि अब हाल में तो UPSC एग्जामिनेशन की पॉपुलैरिटी काफ़ी बढ़ी है, गांव तक पहुंच गई है, बहुत सारे ऑफलाइन ऑनलाइन इंस्टीट्यूट्स आ गए हैं, तो बहुत ज़्यादा ग्रामीण बच्चे भी जुड़ रहे हैं और बहुत अधिक मतलब नंबर्स काफ़ी बढ़ रहे हैं। ये तो बड़ी खुशी की बात है। इसको हम कह सकते हैं कि ग्रामीण क्षेत्रों का सशक्तिकरण हो रहा है, इंपावरमेंट हो रहा है, इससे बड़ी खुशी की बात क्या हो सकती। लेकिन बहुत सारे भ्रम भी उत्पन्न हो रहे हैं, और विशेषकर सोशल मीडिया के टाइम में। तो कई स्टूडेंट्स ने हमसे सवाल किया कि सर यही पढ़ना है, इसके अलावा भी कुछ पढ़ना है। मतलब उनको पता ही नहीं था कि जनरल स्टडीज के अलावा कोई ऑप्शनल पेपर भी होता है। तो मैंने सोचा कि भाई अलग अलग अब तो बताना मुश्किल है, तो ऐसा करूं कि मैं एक Examination Guideline Series ही आरंभ कर दूं, जिससे UPSC के विषय में जो भ्रम है उसे दूर करने का दावा तो नहीं कर सकता, ये तो बहुत बड़ी बात हो गई, बहुत बड़ा दावा हो गया, लेकिन जहां तक मेरे अपने स्तर से हो सके मैं उसमें कंट्रीब्यूट करूं। तो चलिए आज मैं एक मुद्दा लेकर आया हूं कि ऑप्शनल के चयन में इन पांच बातों का ध्यान रखें। मैं सिर्फ पांच बातों की चर्चा करूंगा कि ऑप्शनल के चयन में ध्यान रखना चाहिए। अगर आप UPSC के पाठ्यक्रम को जानते हैं तो आपको पता है कि 1000 मार्क्स के जनरल स्टडीज होते हैं और 500 मार्क्स के ऑप्शनल पेपर होते हैं। फर्क यह होता है जो कंपलसरी पेपर है, जैसे आपका कंपलसरी इंग्लिश और हिंदी है, कंपलसरी एशिया है और जनरल स्टडीज है, ये कंपलसरी पेपर है। ऑप्शनल वैकल्पिक, जैसा कि नाम से ही विदित होता है, यह आपको चयन करना है। और UPSC में सबसे अधिक उलझाने वाली चीज यही होती है, क्योंकि बाकी में तो बच्चों को चॉइस ही नहीं होता, आपको पढ़ना है तो पढ़ना है, आप चयन नहीं करेंगे बल्कि सब्जेक्ट आपका चयन कर रहा, लेकिन ऑप्शनल में आपको चयन करना है। तो इसमें बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा कंट्रोवर्सी, बहुत ज्यादा सरगर्मी शुरू हो जाती है एकेडमिक बाजार में, और कई तरह के भ्रम भी फैल जाते हैं। तो इसीलिए मैंने इस मुद्दे को आज उठाया। देखिए, पहली चीज, आप किस विषय में दिलचस्पी रखते हैं? What is your subject of interest? हालांकि मैं ये स्टेटमेंट ले रहा हूं, इस स्टेटमेंट का लिमिटेशंस भी समझ रहा हूं। दिलचस्पी शब्द अपने आप में एब्सोल्यूट टर्म नहीं है, रिलेटिव टर्म है। रिलेटिव टर्म से मतलब यह हुआ कि कई बार क्या होता है कि दिलचस्पी होने से सब्जेक्ट में जानकारी मिलती है और कई बार थोड़ी बहुत जानकारी होने से भी दिलचस्पी आती है, तो दोनों एक दूसरे का कॉम्प्लीमेंट्री होता है। तो मैं इस स्टेटमेंट के लिमिटेशन को समझ रहा हूं, but in spite of all that, आपने जो अब तक यूनिवर्सिटी में पढ़ा है, आप कुछ सब्जेक्ट के संपर्क में आए हैं, तो आपको क्या लगता है कि थोड़ा बहुत भी झुकाव किस विषय के प्रति है? अब मुझे बहुत आश्चर्य हुआ, क्योंकि मैंने जैसा कि आपको बताया कि मैं स्टूडेंट्स के बीच रहता हूं और कई बार मुझे ऐसे क्वेश्चन से कन्फ्रंट करना पड़ता है। स्टूडेंट्स आते हैं मेरे पास, पूछते हैं कि सर कौन सा OPTIONAL रखूं। मैं उनको प्राय बताता हूं कि देखिए, मेरा काम तब शुरू होता है जब आप डिसाइड कर लेते हो, क्योंकि अगर आप मुझसे पूछे पूछोगे तो मेरा झुकाव तो हिस्ट्री की तरफ हो जाएगा, क्योंकि history is the mother of all subjects, और मैंने हिस्ट्री के चश्मे से पूरी दुनिया को देखा है जो इतनी हसीन लगती है मुझे, तो मैं चाहूंगा आप भी देखें। तो इसलिए आप स्वतंत्र निर्णय लीजिए और फिर मेरे पास आइए। तो फिर वो स्टूडेंट मुझे बताता कि सर मेरी दिलचस्पी तो अमुक विषय में थी, लेकिन जस्ट मेरे नियर एक अमुक भैया रहते हैं, उन्होंने मुझे सजेस्ट किया कि आप इस विषय को मत रखिए, आप इस विषय को रखो। क्यों? इस विषय में सिलेक्शन ज्यादा होता है, इसका सिलेबस छोटा होता है। आप सिलेबस, आप जानते हैं सिलेक्शन ज्यादा हो, होता है से मतलब यह हुआ कि उसमें मार्क्स ज्यादा आने चाहिए। चलो इस पर हम इशू नंबर, मुद्दा नंबर दो में आएंगे। पहले हम मुद्दा नंबर वन को सॉल्व करें। तो दो मुद्दे उन्होंने बताए, एक सिलेक्शन ज्यादा होता है और दूसरा सिलेबस छोटा है। तो चलिए पहले, पहले मैं आपको सिलेबस छोटा की कहानी बताता हूं। देखिए, नॉर्मली क्या होता है कि आप ह्यूमैनिटीज के चार पांच सब्जेक्ट है जो स्टूडेंट्स लेते हैं, साइंस वाले भी, इंजीनियरिंग वाले भी अपने सब्जेक्ट छोड़कर अधिकांशतः इन्हीं विषयों को लेते हैं, जिसमें हिस्ट्री, हिंदी साहित्य, पॉलिटिकल साइंस, पीएसआईआर जिसे आप कहते हो, सोशियो, एंथ्रो वगैरह और सोशियो का थोड़ा सा इंग्लिश में ज़्यादा रुझान है, इंग्लिश मीडियम के बच्चों में, हिंदी मीडियम में कम है। हिंदी साहित्य, history, political science and geography, ये प्राय हिंदी मीडियम में ज़्यादा प्रचलित है। कुछ बच्चे सोशियो की तरफ भी झुकते हैं और एंथ्रोपोलॉजी पहले तो काफ़ी लेते थे, लेकिन हिंदी मीडियम वाले अब प्राय उसे कोई खास, अब उनका नंबर नहीं दिखता है, क्योंकि जो स्टूडेंट सेलेक्ट होकर मेंस में आते हैं तो उसे आइडिया मिल जाता है।
तो अब इसमें मुद्दा यह उठता है कि सिलेबस बड़ा और छोटा की बात है। तो नॉर्मली आप देखेंगे जैसे हिस्ट्री है, उसके बारे में मिथ यह है कि सिलेबस बड़ा है। ज्योग्राफी है, उसके बारे में मिथ है, सिलेबस बड़ा है। इवन पीएसआईआर के बारे में, पॉलिटिकल साइंस के बारे में भी यह मिथ है। तो मैं आपको यहां पर बताना चाहूंगा कि देखिए, सिलेबस बड़ा और छोटा का निर्धारण वही कर सकता है जो विषय के अंदर गया हुआ हो। जो विषय को बाहर से देख रहा है उसको बहुत बड़ा धोखा होगा, क्योंकि कई सब्जेक्ट ऐसे हैं जिसका सिलेबस बिल्कुल क्लियरली डिफाइंड है, जिसमें एक एक टॉपिक को तोड़ तोड़ कर आगे बढ़ाया गया है। और कई सब्जेक्ट ऐसे हैं जिसके सिलेबस अनडिफाइंड है, उसमें आपको टॉपिक्स कम दिखेंगे, लेकिन जब आप टॉपिक को ओपन करेंगे तो भानुमति की पिटारा की तरह खुलता चला जाता है। तो भानुमति की पिटारा की तरह खुलता चला जाता है और टॉपिक से टॉपिक निकलते चले जाते हैं। अब मैं एक उदाहरण आपको बताता हूं, जैसे लिटरेचर, लिटरेचर मेरा भी रहा है और जब ग्रेजुएशन में था तो इंग्लिश लिटरेचर भी रहा था। तो उसमें क्या था कि जैसे एक पेपर में अब हिस्ट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर हम लोग पढ़ते थे और भी कई चीजें थी, तो उसका सिलेबस बड़ा लगता था। और जो एक, एक दूसरा पेपर था उसमें कुछ प्लेज पढ़ने होते थे, कुछ ड्रामा, कुछ नॉवेल्स, कुछ पोएम्स, तो बहुत छोटा सिलेबस लगता था। लेकिन जब पढ़ना शुरू करते थे तो सबसे बड़ी बात यह होती है कि वैसे टेक्स्ट को, चूंकि उससे व्याख्या होती है और व्याख्या होती है तो उस व्याख्या के अंदर घुसना पड़ता है, और व्याख्या पकड़ने के लिए एक टेक्स्ट को कम से कम हमारे प्रोफेसर कहते थे दो बार पढ़िए और जहां जहां इंपॉर्टेंट चीज उसको अंडरलाइन करिए और अंडरलाइन को कम से कम दस बार पढ़िए। तो क्यों? क्योंकि हम उसकी व्याख्या को पकड़ सके, बारीकी से पकड़ सके। तो चलिए, पुस्तकें तो लिमिटेड है, तो देखने में अगर सिलेबस को दिया जाए तो उसका क्वांटिटेटिव अगर हम मेजरमेंट करते हैं तो छोटा है, लेकिन जब क्वालिटेटिवली उसके अंदर जाते हैं तो उसके अंदर पहुंचना और उसे कवर करने में काफी टाइम टेकिंग हो जाता है। तो इसलिए मैं आपको बताना चाहूंगा मैं स्टूडेंट्स, क्वांटिटेटिव मेजरमेंट सिलेबस का मत करिए, वह छलिया है, आपको मिसलीड करेगा। अब मैं इसका कंक्रीट एग्जाम्पल बनाता हूं, बताता हूं। आप ऑप्शनल पेपर की हिस्ट्री के सिलेबस में जाइए, आपको साइज बड़ा दिखेगा नेचुरली। आप जीएस के हिस्ट्री के सिलेबस पर आइए, ऑप्शनल का 70% जनरल स्टडीज में, लेकिन मात्र पांच टॉपिक में उन्होंने पूरी हिस्ट्री, हिस्ट्री आप जानते हो कि जनरल स्टडीज फर्स्ट पेपर में आपके तीन सेगमेंट्स हैं, तीन पार्ट्स हैं, history, Indian history, world history, Indian and world geography and Indian society. तो आप देखेंगे जो हिस्ट्री के पार्ट है उसमें मात्र पांच टॉपिक में उन्होंने पूरे हिस्ट्री का सिलेबस समेट लिया है, परंतु सच्चाई यह है कि ऑप्शनल पेपर का 70% हिस्सा जनरल स्टडीज में।
तो इसलिए कभी भी आप क्वांटिटेटिव मेजरमेंट सिलेबस का नहीं करिए, ये मेरा सुझाव है। तो मैंने उस स्टूडेंट को बताया कि देखो ये दोनों मिथ है और आप, आप अपने को बचाइए। आपको जिन भैया ने कहा है तो क्या उनका एक्सपीरियंस है, उन्होंने खुद मेन एग्जाम दिया? उन्होंने कहा कि नहीं अभी तक तो दिया नहीं है, उनको किसी और भैया ने कहा था। तो अ-, अ-, अभी क्या है कि तत्काल मार्केट में एक नैरेटिव फ्लोट किया जा रहा है कि अमुक ऑप्शनल रखिए, वो आपके लिए बहुत फायदेमंद रहेंगे। अब इसमें मुझे सिर्फ यही डर है कि इसमें जो गांव गवई के दूर दराज से बच्चे आए हुए हैं वो उलझ जाएंगे और वो सही जस्टिस नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए मैंने ये लेक्चर लाया कि पांच बिंदु को आप क्राइटेरिया बनाइए, उसी पांच बिंदु पर आप परखिए। पहला इंटरेस्ट, अगर आपको इंटरेस्ट अमुक सब्जेक्ट में है जिसको अमुक भैया बोलते हैं तो आप जरूर रखिए, क्योंकि दिलचस्पी को आप प्रधानता दे सकते हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है। जब तक दिलचस्पी आपको विषय में नहीं आएगी तब तक आ, अब जैसे <laughs> मेरा अपने लाइफ का एक्सपीरियंस है कि मैं ग्रेजुएशन में था तो मेरा एक कलीग था, मेरा एक स्टूडेंट था, मेरा एक फ्रेंड था, बहुत अच्छा स्टूडेंट था, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करता था, बहुत अच्छा कंपटीशन हम लोगों के हेल्दी कंपटीशन हमारे बीच होता था। लेकिन एक खास विषय में वो फेल कर जाता था, जिस कारण से उसका रिजल्ट पीछे हो जाता था। तो <laughs> मैंने उसे पूछा कि भाई ऐसा है कि भाई तुम जब इतना अच्छा परफॉर्म कर रहे हो तो इसमें क्यों तुम फेल कर रहे हो, थोड़ा सा इस पर तुम ज्यादा ध्यान दो। तो उसने कहा कि मैं क्या करूं, ध्यान तो देता हूं, लेकिन जब मैं उस सब्जेक्ट को पढ़ने चलता हूं तो मुझे नींद आ जाती है, क्योंकि फूल खिलते हैं और भौरे मर्राते हैं, ये पढ़ के मेरे दिल में कुछ होता ही नहीं। तो इसका मतलब उसको दिलचस्पी नहीं है। लेकिन वही हम लोग थे, काफी इंजॉय करते थे उसको। तो डिपेंड करता है, इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल वेरी करता है। So one fit for all size मत दीजिए प्लीज, किसी को गुमराह नहीं किया जाना चाहिए कि आप अमुक सब्जेक्ट रखिए तो आपको सफलता मिलेगी, ये गलत है। और इसमें थोड़ा सा हम लोगों को शिक्षक धर्म का भी पालन करना चाहिए सिविल सेवा परीक्षा। दूसरा क्या है, दूसरा बड़ा जो फैक्टर है वो है विषय में अंक की क्या प्रवृत्ति है, यानी is the subject scoring according to market trends. ये भी बहुत आवश्यक है, क्योंकि आखिर सारी मंजिलें तो यही जाती है। हमारे जितने भी उद्योग हैं वो एक ही शब्द की तरफ जाते हैं, मार्क्स, अंक, स्कोर।
यही शब्द है जो हमें अट्रैक्ट करता है। लेकिन my students, फिर यह एक बार एक मिसलीडिंग टर्म है। मिसलीडिंग इसलिए कि मार्क्स का स्वतंत्र अस्तित्व नहीं होता। मार्क्स आपकी तैयारी के परफॉर्मेंस पर डिपेंड करता है और आपका जो परफॉर्मेंस है वो आपकी दिलचस्पी पर डिपेंड करता है। आप मतलब एक सीधा सा फार्मूला होता है, more interest more efforts, more interest more efforts and more efforts more marks. तो ऐसा नहीं कि स्वतंत्र रूप से हमें मार्क्स आ जाएंगे, लेकिन हां एक मार्केट ट्रेंड से पता चल जाता है कि चलो इस विषय में मार्क्स की क्या प्रवृत्ति है। अब जैसे कई बार देखोगे कि जिस समय कोई स्टूडेंट सक्सेसफुल होता है तो बताया जाता है कि भाई ये अमुक स्टूडेंट अमुक विषय से सक्सेसफुल है, गुड थिंग, बहुत अच्छी बात है, बड़ा प्राउडली रिजल्ट हम दिखाते हैं। लेकिन जरा पहले उसकी जब कोई स्टूडेंट के बारे में पता चले कि अमुक विषय से क्वालिफाई है तो पहले उनका मार्क्स पता करिए, OPTIONAL में मार्क्स क्या है, क्योंकि अगर आप, आप OPTIONAL उसी बेसिस पर लेने जा रहे हैं, पता चलेगा कि बहुत स्टडीज और बहुत मेहनती स्टूडेंट है और उसने अपने बल पर जनरल स्टडीज ऐसे पेपर के बल पर बहुत अच्छे मार्क्स लाए हैं, लेकिन OPTIONAL पेपर में प्रोपोर्शनेटली कम मार्क्स है। जैसे मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर किसी स्टूडेंट को 40% मार्क्स स्टडीज में, जनरल स्टडीज में आ जाता है, बहुत बहुत अच्छा माना जाता है, 50% मार्क्स तो सुना ही नहीं जाता है। लेकिन अगर यही 40% मार्क्स OPTIONAL पेपर में आता है तो पुअर माना जाता है। OPTIONAL पेपर में अगर 50% मार्क्स है तो चलिए संतोषजनक है, एवरेज है। अगर 55% मार्क्स है तो थोड़ा अच्छा है, 60% मार्क्स है तो अच्छा है। एंड अगर इसके बाद आप कह सकते हो कि मतलब 55% मार्क्स है तो अच्छा है और 60% मार्क्स है और उसके ऊपर है तो एक्सेलेंट है। अगर किसी स्टूडेंट को 300 मार्क्स OPTIONAL में है, बहुत बढ़िया है। तो अगर किसी OPTIONAL में यह क्लेम किया जा रहा है कि इस OPTIONAL से ज्यादा बच्चे निकलते हैं, तो आप पहले पता करिए कि उस OPTIONAL में मार्क्स का एवरेज क्या जा रहा है। अगर वो बेचारे स्टूडेंट्स ने जिसने अपना पोजीशन लाया है उस सब्जेक्ट, उस, अ, एग्जामिनेशन में, और उसका एक अमुक OPTIONAL है, तो यह पता करिए कि उस OPTIONAL में कितने मार्क्स हैं। अगर OPTIONAL में कम, प्रोपोर्शनेटली कम मार्क्स हैं, तो इसका मतलब है कि वो, वो अगर उसे थोड़ा और मार्क्स अगर OPTIONAL में होता तो और भी एक्सेलेंट परफॉर्मेंस उसका होता और हो सकता था कि वो रैंक होल्डर हो जाता।
तो इसलिए सक्सेस होना और चीज है और OPTIONAL में मार्क्स लाना और चीज है। कई बार तो आपको दिखेगा, कई बार क्या ये बहुत ही कॉमन फिनोमेना है, हम लोग तो देखते हैं कि बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो फाइनली डिस्क्वालीफाई कर जाते हैं, नहीं क्वालिफाई कर पाते एग्जामिनेशन, लेकिन जब उनके एवरेज मार्क्स को देखते हैं तो OPTIONAL में बहुत अच्छे मार्क्स होते हैं। तो सिर्फ सक्सेस को क्राइटेरिया बना के OPTIONAL को मत लीजिए, OPTIONAL पेपर एक अलग चीज है, उस OPTIONAL में क्या मार्क्स आ रहे हैं इसका स्वतंत्र निर्णय होना चाहिए। हालांकि स्वतंत्र निर्णय शब्द अपने आप में मैंने कहा कि जब इंटरेस्ट आपको होगा और बाकी मेहनत होगी तो मार्क्स आ ही जाएंगे, और फिर स्टूडेंट टू स्टूडेंट वेरी भी करता है क्योंकि इंटरेस्ट भी एक चीज होती है। लेकिन ऑन द एवरेज मैं देखता हूं कि इस तरह का नैरेटिव फ्लोट नहीं होना चाहिए, इसमें थोड़ा सा स्टूडेंट्स के सामने में ज़्यादा बेहतर रियलिटी आना चाहिए। इसलिए कोई भी OPTIONAL लेने से पहले थोड़ा सा आप लोग मार्क्स वाले मुद्दे पर भी विचार करिए। और तीसरा वाला मुद्दा आता है, क्या उस विषय के लिए किसी विशेषज्ञ ज्ञान की आवश्यकता है? Does that subject require any specialized knowledge? Any specialized knowledge, what does the term mean? जैसे कई सब्जेक्ट ऐसे भी हो सकते हैं कि जिसमें जो उस विषय की पृष्ठभूमि से है, the student who is coming from the that space, the background of the specific subject, he is in naturally advantageous position. अगर वह लाभप्रद स्थिति में इसलिए है कि उसका यूनिवर्सिटी में रहा है या पहले से उस विषय में वो काम करता रहा है, ऐसा भी हो सकता है। क्योंकि कुछ सब्जेक्ट टेक्निकल होते हैं, उसमें एक खास स्टैंडर्ड की आवश्यकता होती है। तो यह भी ध्यान रखना पड़ता है कि जो सब्जेक्ट हम ले रहे हैं वो एवरग्रीन है, वो सभी बैकग्राउंड के बच्चों को सूट करता है या नहीं। मैं समझता हूं कि सब्जेक्ट के चयन में इस बात पर भी विशेष ख्याल रखने की आवश्यकता है। नेक्स्ट वन पॉइंट आता है पॉइंट फोर, क्या उस विषय का जनरल स्टडीज में योगदान है? Does the subject contribute to the preparation of general studies? ये भी एक बहुत बड़ा मुद्दा है, क्योंकि आप जानते हो कि आपके जो चार पेपर जनरल स्टडीज हैं और उसको अगर टोटल आप काउंट करोगे तो कुल मिलाकर आपको निकल जाता है, हम्म, मतलब आप कह सकते हो कि कुल मिलाकर आपकी लगभग ग्यारह बारह सब्जेक्ट निकल जाते हैं। और अगर आप एक एक सब्जेक्ट जैसे हिस्ट्री है, पॉलिटी है, ज्योग्राफी है, अगर सबको अलग अलग आप देखिए तो अपने आप में OPTIONAL का एक अच्छा खासा भाग वो होता है। तो एक कहावत आपने सुनी होगी, आम के आम और गुठलियों के दाम। तो चलो दोनों काम एक साथ कर ले। अगर उस सब्जेक्ट में जनरल स्टडीज में मान लीजिए आप कि बत्तीस चौंतीस मार्क्स प्रीलिम्स में आ रहे हैं और हंड्रेड मार्क्स मेंस में आ रहे हैं, तो हंड्रेड थर्टी फोर मार्क्स और हंड्रेड थर्टी फाइव मार्क्स, विशेषकर प्रीलिम्स में तो आपको बहुत फायदा है। अगर मान लीजिए अगर किसी सब्जेक्ट में थर्टी फोर और थर्टी फाइव मार्क्स का है तो प्रीलिम्स में तो वन मार्क मतलब एक से दो मार्क्स के लिए भी कट थ्रोट कॉम्पिटिशन होता है, तो आप उसमें बहुत अच्छा कर जाओगे क्योंकि आपका उस सब्जेक्ट में थोड़ा सा अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं होगी, नहीं तो फिर आपको दोहरा दबाव पड़ेगा। और वहीं आपको दूसरा फायदा मेन एग्जामिनेशन में मिलता है हंड्रेड मार्क्स का उस OPTIONAL से, तो क्यों ना हम उसका लाभ उठाएं प्रीलिम्स और मेंस दोनों में। तो अगर यह क्राइटेरिया फुलफिल कर रहा है कोई OPTIONAL तो सोने में सुहागा, सो इज द बेटर। और पांचवा मुद्दा है, क्या उस विषय में बेहतर गाइडलाइन उपलब्ध है, is is reliable guideline available in that subject. अब ये पार्ट करने में मुझे थोड़ी सी हिचक और थोड़ा संकोच हो रहा है, कहीं कि आप ऐसा ना समझे कि ये खुद की पब्लिसिटी कर रहे हैं। एक्चुअली प्रॉब्लम क्या होता है, मैं वेरी ऑनेस्टली आपको बताऊं, कई बार स्टूडेंट्स पूछने आते हैं मुझसे भी, अच्छा सर मैं कैसे खुद तैयारी करूं। अब मैं बताने में असमर्थ हो जाता हूं। वजह क्या है कि स्टूडेंट्स का जो अब जो मैं देख रहा हूं कि अब जो नई कल्चर हुई, यूनिवर्सिटी से जो बच्चे आते हैं वो नहीं के बराबर पढ़े होते हैं, मतलब बेसिक स्टडीज़ उनकी नहीं हुई होती है। और खासकर आप जनरल स्टडीज़ कहेंगे तो जनरल स्टडीज़ तो थियरेटिकली, हालांकि प्रैक्टिस में इसका उल्लंघन होता है, परंतु थियरेटिकली क्लास ट्वेल्थ के लेवल का प्रिपरेशन अगर आपका है तो चलिए जनरल स्टडीज़ में आपका काम चल जाता है, मतलब मानने का है, लेकिन ऐसा होता नहीं। लेकिन जो OPTIONAL पेपर है, OPTIONAL पेपर में आपके सिलेबस में ही उसको डिफाइन किया गया है something more than graduation and something less than post graduation. तो जो ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन इन दोनों के बीच होना चाहिए। तो इसमें बड़ा एक्सपर्ट एक्सपर्टीज की जरूरत होती है, बहुत एक्सपर्टाइज नॉलेज की जरूरत होती है। तो नॉर्मली एक सब्जेक्ट से काम नहीं चलता है, मन एक विषय एक सब्जेक्ट से मेरा आशय यह है कि कोई अगर आप एक बुक लेते हो, दो बुक पढ़ते हो, थर्ड बुक पढ़ते हो, तो उससे आपका काम नहीं चलता है। इसमें बड़ा अंतर अनुशासनात्मक दृष्टिकोण, इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच डेवलप करना पड़ता है। जो क्वेश्चंस का दायरा ही 2013 में जब से उन्होंने मेंस का सिलेबस को चेंज किया है, तब से उन्होंने OPTIONAL पेपर के मेंस के पेपर को काफी स्टैंडर्ड और कॉम्प्लिकेटेड सारे सब्जेक्ट में बना दिया है। क्वेश्चन के साइज उनका 150 वर्ड्स के एंड 200 वर्ड्स के होते हैं, एंड अगर ऑन द एवरेज आप जोड़ेंगे तो फाइव टू फाइव टेन शॉर्ट नोट्स ही देते हैं हंड्रेड फिफ्टी वर्ड्स के, फिर लॉन्ग क्वेश्चन टू हंड्रेड वर्ड्स का टोटल फाइव क्वेश्चंस लिखने होते हैं, तो नंबर ऑफ क्वेश्चंस काफ़ी हो जाते हैं। और वो क्वेश्चन सबसे बड़ी चीज़ अगर नंबर ऑफ क्वेश्चन ज़्यादा है तो सिलेबस ऑलमोस्ट वो पूरा सिलेबस कवर कर लेते हैं। तो स्टूडेंट्स को अपने स्तर से तैयारी करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। अब कुछ बच्चे जिनका यूनिवर्सिटी में रहा हो और जो यूनिवर्सिटी में भी सीरियस रहे हो, क्योंकि यूनिवर्सिटी की जो जरूर यूनिवर्सिटी जो स्टडी है वो UPSC हम, में हमारी जरूरत प्रायः पूरा कर नहीं पाती है, क्योंकि एक तो दोनों का पैटर्न भी अलग होता है, दूसरी बात है कि यूनिवर्सिटी में प्रैक्टिकली स्टूडेंट्स पढ़ नहीं पाते हैं सब्जेक्ट, यहीं आकर पढ़ना होता है। तो इसलिए इतना उस सब्जेक्ट का इतना एग्जॉस्टिव स्टडी करना होता है जो खुद से तैयारी करना उनके लिए मुश्किल हो जाता है। तो अब अगर उनको कहीं किसी से गाइडलाइन लेना है तो यह भी बहुत आवश्यक हो जाता है कि गाइडलाइन और आपको कितना हेल्प उस सब्जेक्ट में अवेलेबल है। तो मुझे लगता है कि ये पांचवें वाले मुद्दे पर भी कंसिडरेशन करने की आवश्यकता है, क्योंकि कोई अगर नए स्टूडेंट आते हैं तो उनके लिए यह थोड़ा मुश्किल हो जाता है और एक खासकर आपको एक गिवन टाइम फ्रेम में वो तैयार करवाना पड़ता है और इस ऑप्शनल पेपर एक एक निर्णायक पत्र होता है, डिसाइसिव पेपर होता है, डिसाइसिव पेपर से आपके रिजल्ट प्रभावित होते हैं। तो मुझे लगता है कि गाइडलाइन वाला पहलू भी एक महत्वपूर्ण पहलू हो जाता है। तो ये फाइव इश्यूज है, यही मैंने पांच आपको बताए कि इन पांच मुद्दों को क्राइटेरिया बना के आप जो भी ऑप्शनल चाहते हैं उसका चयन कर लीजिए। मैं फिर एक बार रिपीट कर देता हूं। एक पहले थोड़ी अगर आपको दिलचस्पी है तो डरने की आवश्यकता नहीं है। दूसरा, अगर आपकी अंक की प्रवृत्ति तो बहुत ही नेचुरल है, जो आप मार्केट में सही जानकारी प्राप्त करने की कोशिश करिए, आप मिसलीड मत होइए। और तीसरा यह है कि क्या उस विषय के लिए किसी विशेष ज्ञान की आवश्यकता है, तो यह भी उस विषय को आप जानिए। हालांकि उसमें आपको न्यूट्रल सुझाव मिलना थोड़ा मुश्किल होगा, लेकिन फिर भी कोशिश करिए। आपके जो बहुत सारे एल्डर्स अगर पहले से या कोई विशेषज्ञ यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर्स ही हों, तो आप यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर्स तो प्राय आपको इसमें नहीं बता पाते हैं, क्योंकि अगर उनको UPSC का सिलेबस पता हो तभी आपको बहुत हेल्प कर पाएंगे, लेकिन कुछ हद तक वो हेल्प कर सकते हैं। और क्या उस विषय का जनरल स्टडीज़ में योगदान है, ये पहलू तो आपको क्रिस्टल क्लियर है, आपको खुद भी पता चल जाएगा। और जो पांचवा मुद्दा है वो है बेहतर गाइडलाइन। तो ये पांच मुद्दों पर आप ध्यान दीजिए और जो भी ऑप्शनल लेना आप चाहते हैं उसको आप रख लीजिए और फिर तैयारी में समय अब जाया मत करिए। हाँ, इस बार जो मेंस देने जा रहे हैं वो अगर अभी ऑप्शनल का चुनाव कर रहे हैं तब तो बहुत मुश्किल है, लेकिन हाँ, जिनको आगे देना है 2024 कम से कम, तो वो ऑप्शनल में सीरियस हो जाए। सो माय स्टूडेंट्स, अब now I am stopping here. I will come with the next lecture in the same exam guideline series. Thank you very much. I will see you.